सो हेलो गाइस, तो आज हम लोग Tales of Demons and Gods के नए सीज़न के साथ आ गए हैं। ये सीज़न भी बाकी सीजन्स की तरह यहाँ पे good story line and graphics से भरा हुआ है, तो इस सीज़न को भी ज़रूर से सपोर्ट आप यहाँ पे कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। तो चलिए एक्सप्लेनेशन यहाँ पे शुरू करते हैं। तो पिछले सीज़न के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि नाइली लॉन्ग को बुरी तरीके से हरा देता है, जिसकी यहाँ पे किसी को उम्मीद नहीं होती है और सबको नज़र केवल और केवल नाइली के ऊपर होती है। और अब उसी के आगे से हमारा नई सीज़न का पहला एपिसोड स्टार्ट होता है। एपिसोड के शुरू में हमें दिखाया जाता है कि नाइली, शियाओ और लू यहाँ पे कहीं जा रहे होते हैं। आगे चलते हुए शियाओ कह रहा था कि यहाँ पर वो घोस्ट रन प्लेस में बहुत सारे डेमन स्पिरिट हैं, अगर हज़ार डेमन स्पिरिट को मारा जाए तो तीस स्पिरिचुअल स्टोन मिलते हैं और इन स्पिरिचुअल स्टोन में हमें बहुत कुछ यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं, लेकिन इसमें कोई भी चीज़ यहाँ पे वो खरीदी जा सकती है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम लोग वहाँ पर महीने में केवल दो दिन ही जा सकते हैं और हर एक लेवल के बाद हमें स्पिरिचुअल स्टोन को एक्सचेंज करना होता है। अगर हमें उसे बाहर लेकर आना चाहें तो वो मेल्ट हो जाएगा। तो हम देखते हैं कि वो लोग पहाड़ी के बीच बनी एक तालाब जैसी जगह पर पहुंच जाते हैं। तो फिर शियाओ बोलता है कि और हम उन स्टोन्स को स्पेस रिंग में स्टोर भी नहीं यहाँ पे कर सकते, हमें उन्हें वहीं पे रिडीम करना होगा। जब वो तीनों उस तालाब के पास पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि तालाब के बीच में यहाँ पे गड्ढे की तरह बना हुआ था और वहाँ पर कहीं जाने का रास्ता था और उसी के साइड में वहाँ पे वो पिलर बना हुआ था जिस पर ढेर सारे लोगों को के नाम लिखे थे, जिसको देख कर के शियाओ कहता है कि होली स्पिरिट वंडरलैंड की तरह लैंड ऑफ घोस्ट रन की भी रैंकिंग होती है। तभी उस लिस्ट को देखने के बाद लू कहता है कि लॉन्ग ने दो दिन में तीस हजार डेमन को मारा है, तो नाइली तुम्हें उसे ज़्यादा मारना होगा। और जैसा कि लिखा हुआ है कि एक हज़ार सोल तीस स्पिरिट स्टोन में एक्सचेंज होगा, तो ऐसे तो हम लोग बहुत अमीर हो जाएंगे। उसकी बात सुनकर के सब लोग हंस देते हैं, लेकिन फिर शियाओ कहता है कि हम सभी को सावधान भी रहना होगा क्योंकि ghost town holy spirit wonderland से बहुत ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि यहाँ पर केवल डेमन सोल नहीं है बल्कि दूसरे लोग भी हमें रोकने आएंगे और हम लोग अलग-अलग जगह पर ट्रांसपोर्ट होंगे और हम लोग एक दूसरे की हेल्प भी यहाँ पे नहीं कर पाएंगे, तो सभी सावधान रहना। इसके बाद नाइली कहता है कि चलो चलते हैं। फिर हम देखते हैं कि तीनों उस एंट्रेंस में चले जाते हैं। तो हम देखते हैं जो कि उसी जगह पर आ जाता है और किसी से कहता है कि तुम्हें याद है ना कि वो लोग कैसे दिखते हैं, जिस पर वो दूसरा आदमी कहता है कि हाँ मुझे याद है, मैं रिलम ऑफ डेस्टिनी तक जा चुका हूँ, उनके साथ डील करना आसान नहीं है। इतना बोल करके वो आदमी भी एंट्रेंस चला जाता है और वो आदमी वहां से चला जाता है। तभी हम हुआ लिंग को देखते हैं जो कि वहीं पर जा रहा होता है और कह रहा होता है नाइली अपने आप को बचा नहीं सकता क्योंकि मैंने अपने अंडर के बहुत सारे लोगों को एनिमी बनाकर वहां भेज दिया, अब मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं यहाँ पे करना होगा। तभी वो अपने चार सर्वेंट से कहता है कि तुम लोग जो और ये सब अपनी आंखों से होते हुए देखा, तो उसके उतना कहते ही उसके सर्वेंट भी एंट्रेंस में चले जाते हैं।
फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें दो लोग दिखाए जाते हैं, जो कि टेबल पर बैठकर आपस में बात कर रहे होते हैं। इसमें से एक आदमी कहता है कि ये जो तीन छोटे लड़के हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पे परेशानी खड़ा कर रहे हैं और अब वो लोग घोस्ट रन में गए हैं और उनके पीछे पीछे बहुत सारे लोग यहाँ पे गए हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम नाइली को देखते हैं, जो कि घोस्ट रन में पहुँच चुका है। तभी वो एक स्पिरिचुअल गेट जैसी किसी चीज़ को देखता है और उसके पास रुक जाता है और कहता है कि घोस्ट रन का ऑरा होली स्पिरिट लैंड की ऑरा से बहुत ज़्यादा बेकार है। तभी वो ढेर सारे डेमन स्पिरिट को देखता है और कहता है कि यही सब डेमन स्पिरिट होंगे। तभी वो डेमन उसके ऊपर हमला कर देते हैं और नाइली भी उनके ऊपर हमला यहाँ पे कर देता है और उसके स्ट्रॉन्ग अटैक से बहुत तेज़ी से डेमन स्पिरिट स्टोन में बदल रहे थे। और थोड़ी ही समय में नाइली ने ढेर सारे स्टोन को यहाँ पे इकट्ठा कर लिया था और वो स्टोन को हाथ में लेकर कहता है कि यह तो बहुत आसान काम है। लोग दो दिनों में यहाँ पे पता नहीं वो कितना स्टोन इकट्ठा यहाँ पे करते होंगे। ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगते हैं। लाइट का एक्सप्लोजन इन्हें भी डिस्ट्रॉय यहाँ पे वो नहीं कर सकता। क्या ये सच है कि हम इस रिंग में नहीं रख सकते हैं? तो चलो यहाँ पे हम लोग वो ट्राई करके देखते हैं। तो इतना कह करके वो स्टोन को अपने रिंग में लगाने का प्रयास यहाँ पे करता है। तो वो देखता है कि वो स्टोन मेल्ट हो गया है। ये देख कर के नाइली कहता है कि लगता है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है और मुझे यकीन है कि इतना आसान काम शियाओ और लू भी आसानी से यहाँ पे तो वो कर ही रहे होंगे। इतना बोल करके वो और ज़्यादा डेमन स्पिरिट को मारने चला जाता है और ढेर सारे डेमन स्पिरिट को मारने लगता है। वो सारे डेमन स्पिरिट यहाँ पे वो कितना भी ट्राई कर रहे थे, लेकिन वो नाइली से बच नहीं पा रहे थे। यहाँ तक कि नाइली ने एक डेमन स्पिरिट को स्टोन्स के बैग में यहाँ पे वो कैद कर दिया था, जिससे कि वो वहाँ पे वो उछल कूद कर रहा था। लेकिन जैसे ही वो बाहर निकल कर नाइली ने बैग के अंदर से इसके मारकर स्टोन बना दिया, तभी वो देखता है कि एक हज़ार छोटे छोटे स्टोन मिलकर एक बड़े स्टोन में कन्वर्ट हो जा रहे थे। और वो कहता है कि अभी तो केवल आधा दिन हुआ है और मैंने ऐसे बीस स्टोन को यहाँ पे इकट्ठा किया है। मुझे लगता है अभी तक तो मैं लिस्ट में टॉप पर पहुँच चुका हूँ। तो अब मुझे यहाँ से जाना चाहिए और कहीं और मुझे डेमन स्पिरिट की तलाश यहाँ पे करनी चाहिए ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे स्टोन को इकट्ठा मैं कर सकूँ। वो वहाँ से जा ही रहा होता है, तभी हम देखते हैं कि उसे किसी के आने की आहट सुनाई देती है और उस आदमी ने नाइली के ऊपर एक बार अटैक भी यहाँ पे वो कर दिया, लेकिन ये अटैक कोई डेंजरस अटैक नहीं था। तो जिससे कि नाइली को अब यहाँ पे वो कुछ हुआ नहीं था तो वो आदमी नाइली से कहता है कि क्या तुम ही नाइली हो? सो गाइस ये वीडियो जल्दी अपलोड करने की वजह से थोड़ी सी शॉर्ट हो गई है, लेकिन हम नेक्स्ट एपिसोड से पूरी डिटेल्स के साथ एक्सप्लेन किया करेंगे। और ये भी हमारा आज का एपिसोड यहाँ पे एंड हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Thanks for watching.